आइरन हमारे शरीर के संपूर्ण विकास और शरीर के सही संचालन के लिए अतियावश्चक पदार्थों में से एक है। आइरन हमारे शरीर के हर सेल में मौझूद होता है और शरीर के हर हिस्से में ऑक्सीजन पहुँचाने वाले सेल्स की सहायता करने वाले प्रोटीन हिमोग्लोबिन को बनाने में मदद करता है। आइरन टॉक्सिंस को शरीर से बाहर निकालने, रोग प्रतिरोधक शक्ति को बनाई रखने जैसे कई कारेओं के लिए बहुत जरूरी होता है जो लोग आइरन युक्त खाद्य पदार्थों को अपने आहार में शामिल नहीं करते उनके शरीर में आइरन की कमी उत्पन होती है और वे आइरन डेफिशेंसी एनीमिया की बेमारी से ग्रस्थ हो जाते हैं एनीमिया का सबसे बड़ा कारण है आइरन की कमी दुनिया भर में पोशन संबंधी कमियों में आइरन की कमी सबसे बड़ी कमी मानी जाती है और इस कमी का खत्रा मैलाओं में अधिक होता है एनीमिया के लक्षन धीरे-धीरे उभरते हैं पहले दौर में वे इतने स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देते जब पीडिक प्यक्तिक के स्थिति बिगड़ने लगती है तब अलग-अलग लक्षन दिखाई देने लगते हैं हमारे शरीर में आयरन प्राकृतिक तरीके से नहीं बनता इसलिए हमें शरीर में आयरन की दैनिक पूर्ती के लिए अपने आहार और सप्लिमेंट्स पर निर्भर होना पड़ता है लेकिन बाजार में उप्लब्ध आयरन सप्लिमेंट्स सिंथेटिक तरीके से बनाये जाते हैं और इनके हानिकारक साइड इफेक्ट्स भी हो सकते हैं अब करें तो क्या करें? जवाब है प्राकृतिक विकल्प अपनाईए पेश है सामी डारेक्ट का बायो आयरन बायो आयरन की क्या जरूरत? तो चलिए अब आपको डॉक्टरी शोध द्वारा प्रमानित यानि क्लिनिकली प्रोवन फर्क बताते हैं सामी फार्म्स में उगाया गया हरा मूंग सामी की प्रोप्राइटरी प्रक्रिया हाइड्रोपॉनिक प्रोसेस द्वारा विकसित किया जाता है इस प्रक्रिया के करण सामी के मूंग में बाजार में उपलब्ध हरे मूंग की तुलुना में 150 प्रतिशत अधिक आयरन का अंश होता है इस फर्क को समझने के लिए चलिए हम आपको एक उधारन देते हैं बायो आयरन की हर गोली में 8.5 मिलिग्राम एलिमेंटल आयरन होता है इतनी मात्रा को प्राकृतिक आहार में पाने के लिए आपको लगभग एक किलो अंकुरित यानि स्प्राउटेड कच्चा हरा मूंग खाना होगा बायो आयरन में है बायो पिरीन जो सिरम में प्रचुर मात्रा में आयरन की बायो अवेलिबिलिटी सुनिश्चित करता है और इसी करण अन्य आयरन सप्लिमेंट्स की तुलना में इसे कम मात्रा में लेना पड़ता है बायो आयरन को नैदानिक यानि क्लिनिकल तरीके से जाचने के बाद ये प्रमानित हुआ कि इससे हिमोगलोबिन के स्तर, मीन प्लैलिट काउंट्स और सीरम आयरन कॉंसेंट्रेशन में व्रिध्धी होती है और सिंथेटिक आयरन सप्लिमेंट्स की तरह ये हमारी अंतरियों में पाये जाने वाले बैक्टिरिया को कोई नुकसान नहीं पहुँचाता खोशाल और तंद्रुस्त जीवन शैल्यू को अपनाईए सामी डारेक्ट के सुरक्षित और गुणकारी बायो आयरन को अपनाईए विरासत आयरुवेद की मान्यता विज्ञान की